बोलो ना, ए समझो इधर, कॉपी कलम नीचे रखो, तो समझो, पहले समझाए थे ना ये सवाल, है ना, तो फिर से समझ लो। देखो लिखा है तीन चार कामा लगा है, देखो आठ पाँच से बनने वाली चार अंकों की सबसे बड़ी तथा सबसे छोटी संख्या ज्ञात कीजिए। अच्छा, चार अंकों की सबसे छोटी संख्या पूछा गया है और चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या पूछा गया है, लेकिन अंक दिया गया है। समझो इधर, अगर वैसे अगर पूछा जाए तो ये बात पहले समझ लो। अगर चार, तो वो तीन अंक, एक अंकों की सबसे, देखो इधर, ए समझो इधर, इधर लिख लो सबसे छोटी संख्या, सबसे छोटी संख्या, सबसे छोटी संख्या, इधर सबसे बड़ी संख्या, सबसे बड़ी संख्या। तो समझो अगर एक अंक की सबसे छोटी संख्या पूछा जाए तो सबसे छोटी संख्या कहाँ से शुरू होती है? एक से। गिनती की संख्या को हम प्राकृतिक संख्या कहते हैं, यानी कि एक अंक की सबसे छोटी संख्या एक, और सबसे बड़ी संख्या एक, देखो सबसे बड़ी संख्या यानी एक अंक कहाँ तक चलता है? इकाई दहाई पढ़ो तो नाइन तक चलता है ना, नौ इकाई, फिर दस आता है तो दो अंक आ जाते हैं, यानी एक अंक की सबसे बड़ी संख्या नौ है। अब फिर ए, अब पूछा जाए कि दो अंकों की, दो अंकों की सबसे बड़ी संख्या या सबसे छोटी संख्या, तो दो अंकों की सबसे छोटी संख्या, अच्छा कहाँ से शुरू होता है? दो अंक दस से शुरू होता है, और कहाँ पे ख़त्म होता है? निन्यानवे पे। निन्यानवे के बाद में सौ आता है तो तीन अंक हो जाता है, ठीक है। तो दो अंकों की सबसे बड़ी संख्या निन्यानवे। अब इससे, अब तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या सौ, ठीक है, और तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या नौ, सौ निन्यानवे, कितनी? नौ सौ निन्यानवे। नौ सौ निन्यानवे के बाद में क्या आएगा? एक हज़ार आएगा, चार अंक हो जाएगा ना। तो इस तरीके से अब याद रखना, जितने अंक की सबसे छोटी संख्या पूछी जाए, ठीक है, एक लिखकर उतनी बार एक कम कर दो जीरो में। देखो समझो, अगर चार अंकों की पूछा गया है तो एक लिखकर तीन जीरो, चार अंकों की होगी, लेकिन पांच अंकों की पूछी जाए तो एक लिखने के बाद में चार जीरो, पांच अंक हो गया। देखो इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार, कितनी होगी? दस हजार होगी। इस तरीके से पढ़ सकते हो। फिर ऐसे इधर देखो, चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या नौ हजार नौ सौ निन्यानवे, फिर निन्यानवे हजार नौ सौ निन्यानवे पांच अंकों की, इस तरीके से ज्ञात। लेकिन कोई अंक जब दिया रहता है तो उसको हम उसी संख्या का प्रयोग करके लिखते हैं, ठीक है। इतना पता है ना? मिटाने वाला।
अब देखो इधर समझो, इसको हम कैसे ज्ञात करेंगे। पहले लिख लो सबसे सबसे छोटी संख्या, सबसे छोटी संख्या ज्ञात करना है और क्या ज्ञात करना है, सबसे बड़ी संख्या ज्ञात करनी है। सबसे बड़ी संख्या, सबसे छोटी संख्या और सबसे बड़ी संख्या। अब समझो इधर, इसमें हम क्या करेंगे, सबसे छोटी संख्या ज्ञात करने के लिए क्या करेंगे, सबसे छोटी संख्या पहले लिखेंगे। क्या लिखेंगे, सबसे छोटी संख्या। तो इसमें देखो सबसे छोटी संख्या क्या है, तीन है। क्या है, तीन, तीन लिखेंगे। फिर क्या है, उसके बाद में चार, चार के बाद में फिर पाँच, पाँच के बाद में फिर क्या है इसमें आठ। इस तरीके से। तो सबसे छोटी संख्या क्या है, तीन हजार चार सौ अट्ठावन, इस अंक का प्रयोग करके बनाया गया है। और सबसे बड़ी संख्या लिखने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे बड़ा अंक पहले लिखेंगे, सबसे बड़ी संख्या पहले। तो सबसे बड़ी संख्या क्या है इसमें, आठ, फिर क्या है पाँच, फिर चार, फिर तीन। अब समझो ये है बढ़ते क्रम में, यानी सबसे छोटी संख्या हम लिखेंगे तो बढ़ते क्रम में आएगा, और सबसे बड़ी संख्या लिखेंगे तो क्या आएगा बताओ, घटते क्रम में आएगा, घटते क्रम में लिखेंगे। लेकिन एक जीरो का कॉन्सेप्ट अलग है, जब जीरो आएगा तो छोटी संख्या लिखने के बाद में हम जीरो लिखेंगे। पहले इतना नोट करो फिर दूसरा समझाते हैं, ठीक है। दूसरा सवाल, ये तुम रौनक तो चुप पर बैठ के पढ़ो, पैर पका है रखा था उनके तुम पैर। ये समझो इधर, ये दूसरा सवाल समझो <coughs> दूसरे तरीके से में जीरो है, देखो जीरो वाला लिखा है तीन पाँच जीरो छः से बनने वाली चार अंकों की सबसे बड़ी तथा सबसे छोटी संख्या ज्ञात कीजिए। इसको हम चलो देखो कैसे ज्ञात करते हैं। इधर लिख लो सबसे बड़ी संख्या और क्या ज्ञात करना है, सबसे छोटी संख्या, सबसे छोटी संख्या। देखो लिखा है तीन पाँच जीरो छः से बनने वाली चार अंकों की, चार अंकों की सबसे बड़ी तथा सबसे छोटी संख्या ज्ञात कीजिए। तो सबसे बड़ी संख्या ज्ञात करने के लिए हम क्या करते हैं, सबसे पहले बड़ा अंक लिखते हैं, बड़ी संख्या लिखते हैं। तो बड़ी संख्या क्या है इसमें, देखो सिक्स है यानी छः, फिर क्या है फाइव, फिर थ्री है, फिर क्या है जीरो। इसको लास्ट में हम कर दिए, चार अंक हो गया। देखो क्या लिखा है छः हज़ार पाँच सौ तीस, six thousand five hundred thirty. अब इधर देखो फिर, जैसे सबसे छोटी संख्या ज्ञात करना है, अगर जीरो नहीं है तो सबसे छोटा अंक लिखेंगे, लेकिन अगर जीरो है तो जीरो को हम बाद में लिखेंगे, पहले सबसे छोटी संख्या लिखेंगे।
क्योंकि सबसे छोटी संख्या है, संख्या कहाँ से शुरू होती है? एक से शुरू होती है, जीरो को शामिल करने से वो पूर्ण संख्या कहलाने लगती है, ठीक है। तो सबसे छोटी संख्या इसमें हम यही लिखेंगे। क्या लिखेंगे पहले? <coughs> थ्री लिखेंगे, तीन, फिर उसके बाद में जीरो लिखेंगे। यानी जो भी संख्या, चाहे जो संख्या हो, सबसे छोटी संख्या ले लेना है, फिर उसके बाद में जीरो रखना है, फिर उसके बाद में जो संख्या बचती है वही लिखते हमें चले जाना है, ठीक, ठीक है, एक क्रम से, पहले छोटी फिर उसके बाद बड़ी फिर उसके बाद बड़ी। तो यहाँ तीन लिख दिया, फिर क्या लिख दिया हम? जीरो को लिख दिए। फिर देखो यहाँ पे क्या है, फाइव है, फाइव लिखेंगे, फिर क्या है, सिक्स। ये चार अंक की क्या है, देखो हो गई। लेकिन अगर हम जीरो पहले लिख देते, यहाँ पे जीरो लिखे, फिर तीन लिखे, फिर पाँच लिखे, फिर छः लिखे, अब देखो क्या लिखा है, तो ये तीन सौ पचपन ही लिखा है जो कि तीन अंक ही है। तो इसीलिए हम क्या करते हैं, पहले जीरो को नहीं रखते हैं, पहले क्या करते हैं, सबसे छोटी संख्या रखते हैं, फिर उसके बाद में जीरो को रखते हैं, फिर तब ये चार अंक का बनता है, ठीक है, समझ में आया। तो इस तरीके से दे दिया जाए तो इस तरीके से लिखेंगे। इतना नोट कर लो। फिर दूसरा मतलब तीसरा प्रश्न समझाते हैं, तीसरी कैटेगरी से कि संख्या यहाँ पे कम रहे और ज़्यादा बनाना रहे। जैसे यहाँ पे दे दिया गया, जैसे कि चार अंक दे दिया गया और यहाँ पे पूछा गया कि पाँच अंकों की बनाओ या छः अंकों की बनाओ, तब कैसे बनाएंगे हम, किसको रिपीट करेंगे किसको रिपीट नहीं करेंगे। इतना नोट करो फिर जल्दी से। हे समझो, अगला प्रश्न समझो, तीसरा प्रश्न। कौन क्या कह रहा है, चुप रहो, बात ना करो आपस में, समझो इधर, समझ लो, फिर नोट कर लो, फिर छुट्टी करते हैं जल्दी से। देखो लिखा है नौ आठ चार छः, नौ आठ चार छः, नाइन एट फोर सिक्स से बनने वाली सात अंकों की, यहाँ पे देखो क्या पूछा गया है, ये सवाल अच्छे से समझ लो। सात अंकों की सबसे बड़ी तथा सबसे छोटी संख्या ज्ञात कीजिए। यहाँ पे जो अंक दिया गया है वो चार अंक ही दिया गया है। क्या दिया गया है? चार अंक ही दिया गया है, लेकिन बनाना हमें कितने अंक का है? सात अंकों का। सात अंकों की संख्या बनानी है। कितने अंकों की बनानी है? सात अंकों की। अब देखो सबसे बड़ी संख्या और सबसे छोटी संख्या हम कैसे बनाएंगे, तो याद रखना कि मैं सात अंकों की बनानी है। समझो इधर ना बोलो बच्चा, इधर सब लोग समझो, छोटे चुंगू मुंगू सब लोग समझो इधर, और तुम लोग अपना प्रश्न उत्तर याद करो हाई स्कूल वाले। अरे समझो इधर, सबसे बड़ी संख्या बनानी है तो सबसे बड़ा अंक हम क्या लिखेंगे, इस तरीके से लिखो, पहले नौ लिखो, फिर नौ को ही रिपीट करना, लेकिन उसके पहले क्या करो, सबसे छोटी संख्या लास्ट में लिख दो। सबसे बड़ी बनाने के लिए सबसे छोटी संख्या लास्ट में लिखो। सबसे छोटी संख्या क्या है इसमें, चार है, चार लिख दो। फिर क्या है उसके बाद देखो छः है, फिर उसके पहले इधर छः लिखो, फिर क्या है आठ, फिर आठ लिखो, अब क्या है फिर इधर नौ लिखो। तो ये चार अंकों की केवल बनी, इतने अंकों से चार अंकों की ही केवल बनी, लेकिन हमें ज्ञात कर, कब, मतलब कितने अंकों की करना है, सात अंकों की। तो सात अंक पूरा करने के लिए हम क्या करेंगे, बड़ी संख्या क्या करेंगे, समझो इधर, बड़ी संख्या रिपीट कर देंगे हम।
सात। देखो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, सात अंकों की संख्या बन गई, लेकिन अंक का प्रयोग जो हुआ है वो नौ आठ चार छः का ही प्रयोग हुआ है, नौ आठ चार छः। अब सात अंकों की सबसे बड़ी संख्या बन गई इससे, ठीक है, नौ आठ चार छः से, नौ आठ चार छः ही है इस अंक में और सबसे बड़ी संख्या है। अब सबसे छोटी संख्या अगर हमें बनाना है तो हम क्या करेंगे, सबसे छोटी संख्या पहले लिखेंगे। सबसे छोटी संख्या इसमें क्या है, फोर, यानी चार है, चार लिखेंगे। फिर क्या है, छः है, फिर क्या है, आठ है, फिर क्या है, नौ है। तो सबसे छोटी संख्या है, क्या है, सबसे छोटी संख्या, लेकिन कितने अंकों की, चार अंकों की ही है। लेकिन हमें बनाना कब कब तक है, कितने अंकों की बनाना है, हम लोगों को कितने अंकों की संख्या बनानी है, सात। तो हम क्या करेंगे, छोटी संख्या को रिपीट करेंगे। क्या करेंगे, छोटी संख्या को रिपीट कर देंगे, यानी पहले इधर, तो इस तरीके से हम लिखें, यानी सबसे बड़ी संख्या पहले लिख दें नौ, फिर क्या लिखें आठ, फिर क्या लिखें छः, फिर क्या लिखें चार, और चार को हम क्या कर दें, रिपीट कर दें, ठीक है। अब देखो कितने अंकों की हो गई, एक दो तीन चार पाँच छः सात, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात अंकों की हो गई कि नहीं हो गई, ठीक है। अब इसको हम कैसे पढ़ेंगे, याद है, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख, यानी निन्यानवे लाख निन्यानवे हजार आठ सौ चौंसठ। और इतना देखो इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख, यानी कि चौवालीस लाख चौवालीस हजार छः सौ नवासी, इस तरीके से हम लिखेंगे। और जब अगर बीच में जीरो आ जाए तो हम किसी संख्या को लिखेंगे, उसके बाद में जीरो को रिपीट कर देंगे बीच में, समझ रहे हो ना। तो इतना नोट कर लो सब लोग, फिर अगली बार में संख्या पद्धति से हम अगला सवाल बताएंगे तुम लोगों को, ठीक है। पहले इतना चलो नोट कर लो, फिर होमवर्क दे दें।